आ भारती भारती भी सजोषा इडा देवीर्मनुष्येभिरग्निः सरस्वती सारस्वतीभिरर्वाक् तिस्रो देवीर्बर्हिरेदं सदन। सर्वश्रुतिशिरोरत्नसमुद्भासितमूर्तये वेदान्ताम्बुजसूर्याय तस्मै श्रीगुरवे नमः। परम सम्मान्य भगवान विश्वनाथ के सेवक, और अगर सही अर्थों में कहें तो हमारे इस वैदिक विज्ञान केंद्र के भी उत्साहवर्धक के रूप में जो आज यहाँ विशिष्ट अतिथि के रूप में विराजमान हैं, ऐसे डॉक्टर वर्मा जी, आज के इस सत्र में जिन जिन विद्वानों की उपस्थिति मंच पर है, वस्तुतः उससे पूरे वैदिक विज्ञान की अवधारणा स्पष्ट हो जाती है। एक परंपरा नहीं है, एक लंबी परंपरा मंच पर विराजमान है। सनातन कवि आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी जी की परंपरा को आगे बढ़ाने वाले संवर्धक भारत अध्ययन केंद्र के समन्वयक सदाशिव कुमार द्विवेदी जी विराजमान हैं। उसी परंपरा में आचार्य द्विवेदी जी के परम शिष्य हमारे डॉक्टर शशिकांत द्विवेदी जी के पिताश्री, उस रूप में भी ये दो दो परंपराओं को आज हम सुन रहे हैं। संस्कृत विशिष्ट अध्ययन केंद्र के आचार्य प्रोफेसर सी उपेंद्र राव जी, अभी जौनपुर पीजी कॉलेज में आचार्य के रूप में प्रतिष्ठित श्री पवन पांडे जी, हमारे अभिजीत दीक्षित जी जा चुके हैं और एक लंबी परंपरा का, विद्वत परंपरा का, शास्त्र परंपरा का, प्रयोग परंपरा का, जिनके माध्यम से यह उद्बोधन आज का प्रारंभ हुआ, ऐसे श्री आशुतोष आशुतोष जी जो मंच पर अभी नहीं विराजमान हैं। और इस उसके साथ ही आज मेरे सामने जो विद्वत जन विराजमान हैं, हमारे वेदांत के परम विद्वान आचार्य धनंजय पांडे जी यहाँ उपस्थित हैं। श्री रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय के कुलपति अग्रज कल्प प्रोफेसर शिशिर पांडे जी यहाँ उपस्थित हैं। मंगलोर के एक और विशिष्ट विद्वान जो विज्ञान के क्षेत्र में जो अभूतपूर्व कार्य कर रहे हैं, ऐसे डॉक्टर एस रामकृष्णन जी यहाँ उपस्थित, जिनकी एक पुस्तक नीड ऑफ the our बहुत जल्दी अगले माह में विमोचन करने के लिए तैयार है। हमारे आयुर्वेद संकाय के प्रोफेसर अजय पांडे जी यहाँ हैं, आचार्य देवेंद्र मोहन जी यहाँ उपस्थित हैं। ऐसे आप सबके सामने वस्तुतः ना चाहते हुए भी बहुत सी बातें कहने के लिए उपस्थित हो जाती हैं। वेद का विज्ञान वेद के एक अक्षर में है। पूरी संहिता की परंपरा को जाने दीजिए। हमारे ऋषियों ने, मंत्र दृष्टा ऋषियों ने, जिन्हें हम मंत्र, ऋषियों मंत्र दृष्टारह के रूप में देखते हैं, उन्होंने मंत्र को नहीं देखा, मंत्र तो उनकी प्रस्तुति है। उन्होंने सूक्ष्माति सूक्ष्म स्वरूप को जानने की, समझने की, अनुभव करने की जिस चेष्टा को आज हमारे सामने अन्वेषण के लिए प्रस्तुत किया, वह वेद का विज्ञान है। ऐसे ऐसे कभी तीन विद्यार्थी भगवान श्री ब्रह्मानंद जी महाराज के पास सेवक के रूप में रहा करते थे। विद्यार्थी भी थे, लेकिन उनकी भूमिका सेवक की ही थी, क्योंकि सेवक वही है जिसे शास्त्र का सानिध्य प्राप्त हो, और अगर शास्त्र का सानिध्य प्राप्त हो तो गुरु संयोग निश्चित है। शास्त्र का लक्ष्य, शास्त्र की जो उपस्थिति है वह गुरु प्राप्ति का हेतु है। ऐसे उन तीन में से एक थे महर्षि महेश योगी। महर्षि महेश योगी स्वामी ब्रह्मानंद जी महाराज से और कुछ नहीं उन्होंने पाया, प्राप्त किया, एक छोटा सा तत्व प्राप्त किया और उसको वैश्विक धरातल पर एक एक उसके एक एक विषय को किस तरह से प्रस्तुत कर गए वो। उनको मिला क्या? उनको यही तो मिला था जो श्री विद्या के रूप में उन्हें उन्हें, उन्हें जो ज्ञान प्राप्ति का जो बल मिला वो क्या था? धनम अग्निर्धनम वायुर्धनम सूर्यो धनम वसु धनम इंद्रो बृहस्पतिर्वरुणो धनम अश्विना वैनतेय सोमम पिब सोमम पिबत वृत्रहा सोमम धनस्य सोमिनो मह्यम ददातु सोमिना। और कुछ नहीं ले गए, एक उस तत्व को लेकर के जब वो चलते हैं तो उसमें तो वो जो आशुतोष जी कहते हैं कि वो सूक्ष्म तत्व का अन्वेषण करते थे। उन्होंने बहुत संक्षेप में बता दिया कि शुक्र शुक्र जो है, तेजस जो है, उसकी सूक्ष्मता क्या है? ओजस के रूप में है। ओजस की जो सूक्ष्मता है वह सोम के रूप में है। वह सोम को व्यक्त और अव्यक्त के बीच का तत्व के रूप में प्रस्तुत करती है। लेकिन यह एक स्थूल व्याख्या थी, क्योंकि वह स्थूल व्याख्या जो वह कर रहे थे वो वैश्विक धरातल पर इस संपूर्ण ज्ञान राशि का क्या उपयोग हो, किस रूप में हो, किस तत्वतः कैसे जो है हिंसा का जो वातावरण है वो अहिंसा में बदले, इस दृष्टि को लेकर के हमारे आशुतोष जी ने जो आज व्याख्यान प्रस्तुत किया, यद्यप वह उनका जो व्याख्यान था वो तो Vasishtha's teaching to the Rama, लेकिन Vasishtha's teaching to the Rama क्या क्या है और कुछ नहीं है, क्योंकि भगवान वशिष्ठ, भगवान वाल्मीकि तो पहले ही एक शब्द में बता देते हैं। आज वह भी जुड़ गया, आपने राम संपूर्ण रामायण तपः स्वाध्याय निरतम तपस्वी वाग्विदाम्बरम, उस रूप उस रूप में यहाँ जो प्रस्तुत किया उसको अधिक न ले जाते हुए उन्होंने विशेष रूप से आज जो हैं, आज वैश्विक परिप्रेक्ष्य में ज्ञान की क्या भूमिका हो सकती है, विशेष रूप से भारतीय ज्ञान परंपरा की, उस परंपरा में उन्होंने हमारे आशुतोष जी ने लगभग लगभग सभी मूल ग्रंथों का को यहाँ प्रस्तुत किया। निश्चय निश्चित रूप से वह हम सब के प्रति हम सब की ओर से बधाई और अभिनंदन के पात्र हैं। यद्यपि यहाँ वह उनकी उपस्थित नहीं है, फिर भी मैं उन्हें पुनः एक बार हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। द्वितीय वक्ता के रूप में हमारे सहयोगी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के क्षेत्रीय निदेशक अभिजीत जी ने, उन्होंने भी कश्मीर शैव दर्शन से लेकर के विशेष रूप से पंच शक्तियों को को यहाँ उपस्थित किया। एक एक बात विशेष रूप से ये बता दूं कि वैदिक तत्व, वैदिक चिंतन की जो आधार प्रक्रिया है जो है, उस आधार प्रक्रिया को बिना मूल तत्व की ओर जाए आप कभी भी व्याख्यायित नहीं कर सकते। इस व्याख इसको मैं बहुत आगे नहीं ले जा सकता, क्योंकि इन सब तक इन सब तथ्यों के मूल में जाना पड़ेगा। मूल क्या है जो है, मूल हम जो अगर हम नाम के रूप में अगर चित्त शक्ति को व्याख्यायित करते रहे तो हमारा पूरा जीवन निकल जाएगा, क्योंकि न, नाम रूप की जो सत्ता है उस सत्ता में सूक्ष्मता का अनुभव नहीं होगा जो है। तो हमारे जो जो सेकेंडरी जो उपग्रंथ हैं जो है, हमारी जो व्याख्याएं हैं वो नाम रूप में हैं, वस्तुतः उनसे जो है ज्ञान परंपरा आगे विकसित नहीं हो सकती। यही यही प्रश्न जो है विशेष रूप से सनत कुमार ने प्रस्तुत किया था छांदोग्य उपनिषद में कि नाम नाम ही जपते रहो, लेकिन नाम की जो नाम की जो सूक्ष्मता है वह किस में जाती है? वाक में जाती है। तो वाक वाक की जो कोटि है, वाक की कोटि में जाएंगे तो वहाँ जो परापश्यंती मध्यमा वैखरी के रूप में जाएंगे तो वह भी उस ओर ले जाती है, लेकिन वह भी अमृतत्व अमृतत्व या मूल शक्ति का जो है वो अवधान कराने वाली नहीं है, अनुभव कराने वाली नहीं है। तो वह कहाँ प्रतिष्ठित होती है? मन में प्रतिष्ठित होती है। हाँ, और मन बुद्धि अहंकार में भी वह वो, वो ऐसा भी नहीं है कि उससे भी आप सूक्ष्म तत्व की ओर जाएं। तो अंत में कहा, एक प्रश्न उन्होंने कहा कि चित्त चित्त में जाकर चित्त, तो जो चित्त की आराधना है, अब उसकी भी प्रक्रिया में आगे जाएंगे, संकल्प में जाएंगे, तो ये सब तत्वतः जो है इनमें सूक्ष्मता की ओर जाते आगे बढ़ेंगे। लेकिन इन सब का जो हेतु है, जो हमारे हमारे उपनिषद कहते हैं, विशेष रूप से हमारे बृहदारण्यक में जो जो चर्चा है, प्रारंभ में ही जो चर्चा है, वो मुख्य रूप से प्राणोपासना है। जो है, जो प्राण की जो उपासना है, उसके सूक्ष्म बिंदुओं को जान लेना ना, वस्तुतः जो है वह चित्त शक्ति का अन्वेषण कर लेना है, क्योंकि उसमें उसकी जो सूक्ष्मता है वह एक एक तत्वतः एक में विराजमान है, चाहे वो वैश्विक परिदृश्य में हो या भौतिक पिंड के रूप में है। अगर कहीं से भी प्राण प्राण मुक्त हुआ तो अपने को अनुभव हो जाता है कि हमारा यह अंग नहीं काम कर रहा है, यह हमारी नहीं काम कर रहा है। तो इसमें जो इसकी जो प्रक्रिया में जब हम आकाश से लेकर के एक एक हमारे वो कृष्ण मुरारी त्रिपाठी जी ने पंचकोश की अवधारणा को जो कहा, तो, तो उसको भी समझने के लिए हमें प्राण प्राणोपासना के मूल सिद्धांत की ओर उसको उसको अच्छी तरह से समझना होगा। जो है हमारे आज का आज बहुत ही अच्छा, बहुत ही रोचक और अच्छा वक्तव्य हमारे सभी विद्वजनों ने उपस्थित किया, लेकिन एक सिनॉप्सिस जो है, एक पूरी धारा हमें हमारे आगे के कार्यक्रम के लिए, हमारे विषय के लिए जो हमारे आचार्य शशिकांत जी ने प्रस्तुत की, वस्तुतः जो है मुझे लग रहा था कि वो सारी तीन पीढ़ियां एक साथ बोल रही हैं जो है, तो वस्तुतः जो जो तत्वतः क्या है, जो एक की ओर जाने की प्रक्रिया है, जो आनीदवातम स्वधया तदेकम, वही जो हमारा नासदीय सूक्त कहता है कि वह परम शक्ति क्या है, जो है वो अपनी ही, हर व्यक्ति तो समाधि समाधिस्थ होना चाहता है। समाधिस्थ होने का अर्थ क्या है? वो बिना वायु के स्वतंत्र होना चाहता है, वो परतंत्रता से मुक्त होना चाहता है। उस परतंत्रता की मुक्ति का साधन क्या है? वो परब्रह्म का, हाँ, परब्रह्म का अनु, अनुभव है। हाँ, वही तो आनीदवातम, वो वह उसको तो किसी की सत्ता की जरूरत नहीं है। और उस सत्ता का जो आविर्भाव है इस सृष्टि में, वही हिरण्यगर्भा समवर्तताग्रे भूतस्य जाता है पतिरेकाशीत के रूप में है। तो वहाँ से जो आपने जो बातें शुरू की और एक एक जो तत्वतः जो आपने एक पूरी सिनाप्सिस दे दी आज के आज के विषय को व्याख्यायित करने के लिए, उस पर हमारे निश्चित रूप से हमारे उपेंद्र त्रिपाठी जी पुनः एक नए सेमिनार की अवधारणा को, स्पेसिफिक सेमिनार को गोष्ठी के लिए बना सकते हैं, प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आप विशेष रूप से अभिनंदनीय हैं। काशी में योग की परंपरा का हमारे पवन कुमार पांडे जी ने जो है बहुत अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया। हाँ, वस्तुतः पूरी की पूरी जो आयुर्वेद की परंपरा है, योगदास की, योग योगशास्त्र की जो परंपरा है, जो चाहे दिवोदास से प्रारंभ होती हो, और पूरे वैदिक ज्ञान की जो परंपरा है, उसमें कहीं ना कहीं काशी जो है वो अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय सेंट्रीफ्यूजल एंड सेंट्रीपेटल फोर्सेस के रूप में कार्य करता है। उसका बार बार स्मरण हम सबको होना चाहिए। और उसमें अब यह भी कहना चाहिए कि अब आगे का भारत अगर योग के परम तत्व के रूप में अगर विश्लेषण करेगा, जानना चाहेगा कि कैसे हम योग को समझें, तो उसमें वैदिक विज्ञान केंद्र हेतु बनेगा। इस इस बात को भी आपको रखना चाहिए। हम सब संस्कृत के विद्यार्थी हैं और भारतीय जो व्याख्या पद्धति है वह तब तक उसमें कोई प्रगति नहीं हुई जब तक हमारे आचार्य यास्क जो हैं वह निरुक्त के माध्यम से हमें अपना अर्थ नहीं बताते। और हम पूरी की पूरी तो चर्चा कर रहे थे चित्त चित्त के बारे में, हाँ, संज्ञान के बारे में, हाँ, योग के बारे में, लेकिन चित्त की जो पारंपरिक अवधारणा जो वस्तुतः जो वैदिक परंपरा से चलती है और शास्त्र में कैसे वो यात्रा करती है, उस यात्रा को आपने हमारे आचार्य सदाशिव कुमार द्विवेदी जी के माध्यम से आज सुना। अब मैंने आपसे यह भी निवेदन किया है, देखिए यह पूरी की पूरी परंपरा जो आप लाए, ये एक एक तरह से निर्गुण चैतन्य की परंपरा है और जो पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी से जो हमारी सगुण परंपरा है, जो अनेक रूपों में जो है वो उसको व्याख्यायित करती है। हाँ, विशेष रूप से श्री कृष्ण संप्रदाय में अगर आप उसको भी जोड़ देंगे तो हम सबके लिए एक विशिष्ट सामग्री एक बन जाएगी। और हमारे वस्तुतः माता रामो मत पिता रामचंद्र, स्वामी रामो मत सखा रामचंद्र, सर्वस्व में रामचंद्रो दयालुर नान्यम जाने नैव जाने न जाने। भगवान श्री राम का ही स्वरूप आज सब जगह व्याप्त है। और आज आपने इस गोष्ठी में प्रोफेसर आचार्य उपेंद्र राव जी, आपने हम लोगों को एक तरह से जीवन का पाथेय दे दिया। उस पुस्तक के माध्यम से हम लोग जब बहुत थोड़े समय में भगवान श्री राम के उनके मूल स्वरूप का जो चिंतन कर सकेंगे, इसके लिए आप पुनः बधाई के पात्र हैं। हाँ, मैं सोचता हूँ हमारे प्रिय दीक्षित जी जिन्होंने हम लोगों को उत्साहित किया अच्छे अच्छे शब्दों के द्वारा कि हम लोगों के अंदर कुछ कुछ तो यत् कृपा लव मात्रेण मूको भवति पंडितः, कुछ तो आ जाए, सब कुछ कह दें, उसके लिए आप ही प्रेरणा स्रोत हैं। मैं सभी को और विशेष रूप से हमारे जो अगले सत्र के अध्यक्ष हैं, हाँ, कि बिना किसी वैकल्प्यता के आप हम सबको ऐसा उत्साहित कर रहे थे कि सत्र ना समाप्त हो तो भी आपको कोई क्लेश नहीं है, इसके लिए मैं विशेष रूप से आपका अभिनंदन करता हूं और सत्र समाप्ति की सूचना देता हूं। धन्यवाद।